अभिनेता साहिल खान की गिरफ्तारी हो गई है, कोर्ट में पेश किया गया है। क्या कुछ कोर्ट में बात हुई? हमसे ज़्यादा बातचीत के लिए मुजाहिद खान है, साहिल खान के वकील।
मुजाहिद अंसारी।
मुजाहिद अंसारी जी, अंसारी जी क्या कहेंगे, एक मई तक की कस्टडी मिली है, क्या कुछ दलीलें आप लोगों की तरफ से भी रखी गई?
हमारी तरफ से एक ही दलीलें रखी गई थी कि as per high court order third April का जो हमारा हाई कोर्ट का ऑर्डर था उसमें हमारे को क्लियर दिया गया था कि आप अपना पासपोर्ट सरेंडर करोगे, आप तेरह तारीख को, सोलह तारीख को और अठारह तारीख को पुलिस स्टेशन में एसआईटी के कमिश्नर ऑफिस में अटेंडेंस दोगे, जो कि हमने उसको कंप्लाई किया। हमारे सारे डॉक्यूमेंट, बैंक अकाउंट, सारी चीज़ें हमने दे दी और हमने पूरी तरीके से कोऑपरेट किया। इसीलिए कोर्ट ने, हॉलीडे कोर्ट ने उनको ज़्यादा रिमांड, लंबी रिमांड नहीं दी है, उनको सिर्फ दो दिन की रिमांड दी है, ट्वेंटी नाइन और थर्टी की, और एक तारीख को वापस से प्रोड्यूस करने के लिए बोला है।
साहिल के फरार होने की बात की जा रही थी कि मुंबई, कर्नाटका, हैदराबाद, छत्तीसगढ़ की तरफ वो भाग रहे थे।
अभी उसमें तो मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ, पुलिस ने उनको डायरेक्ट यहाँ पर लेकर आया है, मेरे को उसमें कुछ पता नहीं है।
बहुत सारे बैंक अकाउंट और सिम कार्ड्स की बात की गई है साहिल के खिलाफ।
जी जी, उनके से में भी उन्होंने बीस, दो हज़ार सिम कार्ड और सत्रह सौ बैंक अकाउंट का, लेकिन वो कोई भी बैंक अकाउंट और सिम कार्ड साहिल खान के नाम पर या उनके किसी एसोसिएट के नाम पर, किसी के भी नाम पर नहीं है। हम लोगों ने इन्वेस्टिगेशन में भी सामने, इवन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने भी कोई भी एक सिंगल डॉक्यूमेंट अभी तक का प्रोड्यूस नहीं किया जो ये लिंक कर सके कि जो 2000 सिम कार्ड और 1700 बैंक अकाउंट है वो इनसे लिंक है।
बतौर सेलिब्रिटी साहिल इसको प्रमोट कर रहे थे, तो किस तरह का बचाव आप लोग आगे की तरफ रखेंगे?
जैसा दूसरे सारे सेलिब्रिटी करते हैं, जैसा कि हम देख रहे हैं अभी आईपीएल का सीजन शुरू है, हर कोई बैटिंग ऐप को, जो ये ऐप रहते हैं, ऑनलाइन गेमिंग ऐप रहते हैं, उसको प्रमोट करते हैं। वैसा ये भी being a celebrity, being a Bollywood actor, being a influencer, ये प्रमोट करते हैं, ये उसको एंडोर्स करते हैं।
जी, मेरे एक आखिरी सवाल है कि साहिल खान बहुत बड़ा नाम है, लगातार ये अपडेट सामने आ रहा है, कितना ज़्यादा इफेक्ट करेगा इन तमाम चीज़ों को?
इन ज़्यादा तो इफेक्ट नहीं करेगा क्योंकि इनका कुछ इन्वॉल्वमेंट नहीं है। इवन एफआईआर के अंदर भी इनका सिंगल लाइन एलिगेशन पुलिस का कुछ भी नहीं है। जनरल एलिगेशन ये है कि अदर और जो बड़े ओनर्स है वो ओनर्स के साथ इनका नाम डाल दिया, जबकि ये ओनर्स है नहीं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कैमरा पर्सन गजानन के साथ मैं नम्रता दुबे, एबीपी न्यूज़ मुंबई।